kya bina murga ke murgi anda deti hai ya nhi, या फिर मुर्गी बिना मुर्गे के संपर्क में आए बिना अंडा दे देती है, तो क्या उस अंडे से चूजा निकलेंगे या नहीं। बहुत सारे लोगों के मन में, मुर्गी पालक भाइयों के मन में यह कन्फ्यूज़न हमेशा बना रहता है, तो उसी कन्फ्यूज़न को आज के इस वीडियो पर दूर करने वाला हूं। आपको बता दूं कि मुर्गी अपना मैच्योर स्टेज पर आने के बाद 24 से 27 घंटे में एक अंडा जो है ऑटोमेटिकली दे देती है, चाहे वह मुर्गा के संपर्क में आए या ना आए। यदि इसी बीच में मुर्गी जो है मुर्गा के संपर्क में आ जाती है तो वह अंडा जो आएगा वो अंडा जो है फर्टाइल अंडा होगा। मतलब उस अंडे को इंक्यूबेट करने पर या फिर मुर्गी के मुर्गी को सेवाने पर उस अंडा से जो है चूजे निकलेगा। या फिर इस दरमियान में यदि वह मुर्गी मुर्गे के संपर्क में नहीं आती है तो वह अंडा जो है अनफर्टाइल एग होगा। मतलब उस अंडे को हम जो है इंक्यूबेट करेंगे या फिर मुर्गी को सेने के लिए देंगे तो, तो उस अंडे से जो है चूजे नहीं निकलेंगे। जैसा आपने देखा होगा कि मार्केट में जितने भी अंडे आते हैं जिसे हम खाने के लिए इस्तेमाल करते हैं वो जो है अनफर्टाइल अंडा होता है। मतलब जिस मुर्गी से वो अंडा निकाला गया है उस मुर्गी के जो है मुर्गे के संपर्क में नहीं लाया जाता है, तो ये अनफर्टाइल अंडा हो जाता है। और अनफर्टाइल अंडा के यह फ़ायदे होते हैं कि अनफर्टाइल अंडा जो है बहुत दिनों तक सुरक्षित रहते हैं, जल्दी से ख़राब नहीं होते हैं। बल्कि जो है फर्टाइल अंडा जो है जिसमें जीव बना रहता है तो वो जो है जल्दी से ख़राब हो जाता है यदि उसको नियत टेम्परेचर हम मेंटेन नहीं करते हैं तो। दोस्तों यदि आप murgi palan कर रहे हैं तो यह जानना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा आवश्यक होगा कि मुर्गी के अंडे का फर्टिलाइजेशन कहाँ पे होता है, और आप जो है आसानी से फर्टाइल एग और अनफर्टाइल एग को पहचान लेंगे। तो इसके लिए हमें जो है साइंटिफिकली जानना होगा। तो बात करते हैं कि मुर्गी के शरीर में अंडा बनाने के लिए उनके शरीर के दो पार्ट्स होते हैं, एक ओवरी जिसे अंडाशय कहते हैं और दूसरा पार्ट होता है ओविडक्ट। ओविडक्ट के खुद के बहुत सारे पार्ट्स होते हैं जहाँ पर स्टेप बाय स्टेप मुर्गी के अंडे का जो है विकास होते जाता है। अब बात करते हैं कि जब ओवरी पर अंडा बन जाता है, ओवरी पर अंडा जो है ऑटोमेटिकली बन जाता है, चाहे वह मुर्गे के संपर्क में आए या ना आए। और एक निश्चित आकार में याक का साइज होने के पश्चात ओवरी जो है इस याक को रिलीज़ कर देता है और ओविडक्ट में चला जाता है। सबसे पहले ओविडक्ट के इन्फंडिबुलम पार्ट्स पर पहुंचता है ये यॉक, और यहीं पर जो है मुर्गे का काम शुरू होता है। यहाँ पर इन्फंडिबुलम पार्ट्स पर लगभग ये यॉक है वो 25 मिनट तक रहती है और इसी बीच में मुर्गा मुर्गी को क्रॉस कर लेता है, मुर्गी मुर्गा के संपर्क में आ जाता है तो वह अंडा जो है फर्टाइल अंडा हो जाता है। मतलब इस अंडे से जो अंडा जो है निकलेगा मुर्गी देगी और उस अंडे को इंक्यूबेट करने से उस अंडे से चूजा निकलेंगे। तो यहाँ पर ही मुर्गी का फर्टिलाइजेशन होता है और उसके पश्चात यह अंडा जो है मैग्मम पार्ट्स पर पहुंच जाता है। यहाँ पर लगभग तीन घंटे तक रहता है। यहाँ पर एल्बुमिन बनता है, मतलब अंडे के जो यॉक के ऊपर सफ़ेद परत चढ़ती है। उसके पश्चात यहाँ से रिलीज़ होने के पश्चात अस्थमा पार्ट्स पर पहुंच जाता है। यहाँ पर एक घंटा पच्चीस मिनट के आसपास अंडा जो है रुकती है। यहाँ पर अंडे के ऊपर जो है सॉफ्ट सेल बनता है, मतलब झिल्ली चढ़ता है। उसके पश्चात फाइनली लास्ट पर या अंडा जो है यूट्रस में पहुंच जाता है, यानी कि सेल ग्लैंड पर पहुंच जाता है। और यहीं पर जो अंडे के ऊपर जो सख्त कवर चढ़ता है, छिलका चढ़ता है, इसी कारण इसी जगह पर बहुत समय लग जाता है, लगभग 20 से 21 घंटा इसी स-, इसी जगह पर अंडा जो है रुका रहता है। उसके पश्चात यहाँ से रिलीज़ होने के पश्चात अंडा जो है वजाइना के थ्रू निकल जाता है। तो दोस्तों इस तरह से मुर्गी के शरीर में अंडा बनती है और फर्टाइल होना या अनफर्टाइल होना इसके ऊपर जो है डिपेंड होता है। तो दोस्तों यह था एक छोटी सी जानकारी, और इसी तरह से नई नई जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि भविष्य में आने वाली ऐसी ही नई जानकारी आपको मिलती रहे।